दोस्तों, अगर आप प्ले स्टोर की मदद से कोई भी एप्लीकेशन को डाउनलोड करने की कोशिश करते हो, वो दोस्तों डाउनलोड नहीं हो पाता है। जब भी दोस्तों आप कोई भी एप्लीकेशन या फिर कोई भी ऐप को आप डाउनलोड करने की कोशिश करते हो एंड इंस्टॉल या फिर डाउनलोड के बटन पे क्लिक करते हो, वहाँ पे जस्ट आपको पेंडिंग ही देखने को मिलता है, वहाँ पे दोस्तों डाउनलोडिंग स्टार्ट ही नहीं हो पाता है। अगर दोस्तों आपके साथ ये प्रॉब्लम है तो आज की इस वीडियो में मैं इसी का सॉल्यूशन लेकर आया हूँ एंड लाइव आपको अपने स्मार्टफोन में ले जाके मैं दिखाऊंगा किस तरह से इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हो। हाँ, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक ही चीज बोलूंगा, वीडियो को मिस मत करना, एंड तक देखना, तभी आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो पाएगा। तो चले करते हैं वीडियो को फटाफट start without wasting a second.
दोस्तों तो सिंपली से मैं आज का अपने फ़ोन के होम स्क्रीन, तो चलिए मैं एक बार प्ले स्टोर को ओपन करता हूं एंड आपके सामने पहले दिखाता हूं कि आपके साथ प्रॉब्लम क्या रहा है। जैसे कि कोई सा भी मैं एक एप्लीकेशन को सेलेक्ट करता हूं एंड उसे डाउनलोड करने की कोशिश करता हूं। जैसे कि देख सकते हो पिक्स बे है, तो सिंपली से इसे मैं क्लिक करता हूँ एंड सिंपली से दोस्तों इसे इंस्टॉल के बटन पर क्लिक कर, जैसे ही क्लिक करता हूँ देख सकते हो ऊपर आपको पेंडिंग देखने को मिलता है। तो इसी तरह दोस्तों आपको ओनली पेंडिंग ही अगर देखने को मिलता है, कोई भी एप्लीकेशन को आप डाउनलोड करने की कोशिश करते हो तो अगर वो पेंडिंग ही देखने को मिलता है, डाउनलोड नहीं हो पाता है, तो उसके लिए आपको करना क्या है दोस्तों, राइट के टॉप साइड में यहाँ पे आपको आपका प्रोफाइल का आइकन देखने को मिला है, सिंपली से आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक कर लेने के बाद सिंपली से दोस्तों यहाँ पे नीचे आपको एक सेटिंग का बटन देखने को मिल रहा है, सिंपली से आपको सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग को क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस खुल के आ जाएंगे। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पे दोस्तों दूसरे नंबर पे एक ऑप्शन देखने को मिला है नेटवर्क प्रीफरेंस। तो सिंपली से दोस्तों आपको नेटवर्क प्रीफरेंस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जस्ट नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है ऐप डाउनलोड प्रीफरेंस। तो सिंपली से दोस्तों आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने का दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे सबसे ऊपर ही आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है ओवर एनी नेटवर्क। तो सिंपली से दोस्तों आपको ओवर एनी नेटवर्क से सेलेक्ट करना है एंड यहाँ पे डन करना है। डन करने के बाद दोस्तों आपको दूसरा चीज़ करना क्या है, नीचे एक और ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है ऑटो अपडेट ऐप। तो सिंपली दोस्तों आपको इस पर क्लिक करना है एंड इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, सबसे नीचे वाला एक ऑप्शन देखने को मिला है don't auto update app. तो सिंपली से इसको आपको सेलेक्ट करना है एंड सेलेक्ट करने के बाद सिंपली से डन करना है। ये दोनों काम कर लेने के बाद सिंपली से आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ से आपको बैक जाना है एंड बैक चले जाने के बाद सिंपली से आपको दोस्तों सेटिंग को ओपन करना है एंड सेटिंग को जैसे ही आप ओपन कर ले सिंपली से आपको स्क्रॉल करके नीचे जाना है एंड नीचे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है ऐप मैनेजमेंट। तो सिंपली से आपको ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करना है एंड ऊपर ही आपको देखने को मिल रहा है ऐप लिस्ट। तो सिंपली से दोस्तों आपको ऐप लिस्ट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे थोड़ा कुछ टाइम ले सकता है, ये दोस्तों आपके फ़ोन पर डिपेंड करता है कि आपके फ़ोन में कितना ऐप है। तो यहाँ पे सिंपली से दोस्तों आप वेट कर लेना जब तक आपका ऐप लिस्ट डाउनलोड हो रहा है। जैसे ही दोस्तों आपके सामने आपका ऐप लिस्ट आ जाएगा तो सिंपली से आपको करना क्या है, ऊपर आपको सर्च बार में जाना एंड यहाँ पे लिखना है दोस्तों आपको प्ले स्टोर। तो जैसे ही दोस्तों आप प्ले स्टोर लिख देते हो यहाँ पे देख सकते हो नीचे प्ले स्टोर मुझे देखने को मिला है। सिंपली से प्ले स्टोर के बटन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप करना क्या है दोस्तों, नेक्स्ट नीचे आपको दोस्तों स्टोरेज यूजेज देखने को मिला है। सिंपली से इस पर क्लिक करके इस पर जैसे ही क्लिक करोगे आपको कुछ नहीं करना दोस्तों। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिला है फर्स्ट में क्लियर डाटा। तो सिंपली से आपको क्लियर डाटा पे क्लिक करना है, ओके कर देना, सारा डाटा को क्लियर कर देना। जैसे ही आपका डाटा क्लियर हो जाएगा तो यहाँ से बैक जाना है।
यहाँ से फिर से आपको बैक जाना एंड फिर से आपको लिस्ट में आना आपके ऐप लिस्ट में। तो यहाँ पे आपको क्या करना है दोस्तों, जैसे दोस्तों आपने गूगल प्ले स्टोर को सर्च किया तो सिंपली से यहाँ पे आपको करना होगा फिर से एक बार सर्च गूगल प्ले सर्विस। तो देख सकते हो मेरे सामने ऊपर ही ऑलरेडी से मुझे दिख रहा है गूगल प्ले सर्विस। तो सिंपली से फिर से एक बार गूगल प्ले सर्विस पे क्लिक करना है एंड क्लिक करने के बाद सेम प्रोसेस आपको फिर से फॉलो करना है। फिर से दोस्तों स्टोरेज यूजेज में जाना एंड यहाँ से भी दोस्तों आपको क्लियर डाटा कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप क्लियर डाटा बटन पर क्लिक करोगे तो नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा क्लियर ऑल डाटा। सिंपली से इस पर क्लिक करके आप फिर से ओके करोगे। ओके जैसे ही करोगे दोस्तों आपका जो जितना भी डाटा था वो जो पुराना हिस्ट्री वगैरह था वो सारा डिलीट हो गया एंड साथ ही साथ दोस्तों आपका प्रॉब्लम भी सॉल्व हो चुका है। तो आपको अगर बिलीव नहीं है तो एक बार मैं प्ले स्टोर को ओपन करता हूँ, फिर से कोई सा भी एप्लीकेशन को मैं यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ एंड सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे मैं इंस्टॉल करके दिखाता हूँ। देख सकते हो मैं यहाँ पे कोई सा भी एक एप्लीकेशन को जैसे स्क्रॉल करता हूँ एंड सिंपली से कोई सा भी एक एप्लीकेशन को मैं सेलेक्ट करता हूँ। जैसे कि देख सकते हो इसे कैरम पोल को मैं सेलेक्ट करता हूँ एंड सिंपली से मैं इंस्टॉल पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही दोस्तों मैं इंस्टॉल पे क्लिक करता हूँ यहाँ पे दोस्तों आपके सामने लाइव प्रूफ है, आप देख सकते हो दोस्तों मेरा यहाँ पे डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुका है एंड लगभग मेरा डाउनलोड भी हो चुका है। तो इसी तरह से दोस्तों आप भी अपना प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो। सिंपली से जो चीज़ मैंने वीडियो में बताया उसे अच्छी तरह से फॉलो करो तो आपका भी प्रॉब्लम आसानी से सॉल्व हो जाएगा।
तो आई होप कि दोस्तों आप लोगों ने सीख लिया होगा किस तरह से इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हो एंड जिस तरह से पहले आप प्ले स्टोर के मदद से कोई भी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर पाते थे फिर उसी तरह से आप किस तरह से डाउनलोड कर सकते हो। एंड साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको वीडियो भी पसंद आएगी, हल्की सी भी इस वीडियो ने आपको मदद किया होगा तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर लेना एंड साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, बिकॉज दोस्तों इस चैनल पर आपको इसी तरह के यूजफुल एंड हेल्पफुल कॉन्टेंट मिलती रहती है। तो दोस्तों तब तक के लिए जय हिंद, इस तरह के वीडियो के साथ मिलता हूँ नेक्स्ट टाइम।